गुड मॉर्निंग बच्चों, स्वागत है आपका आज की क्लास में। और आज हम करने जा रहे हैं class twelfth NCERT chapter number five, नाम है सांतत्य तथा अवकलनीयता। आज हम करेंगे प्रश्नावली 5.1 ठीक है तो पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। एफ के सभी असांत्य के बिंदुओं को ज्ञात कीजिए, जबकि एफ निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित है। ये बच्चों आपके जैसे आपको स्क्रीनिंग स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा आपने कि हमने किसी फलन के असांतत्य के बिंदुओं को ज्ञात करना है। असांतत्य का मतलब होता है कि किस किन किन बिंदुओं पे जो एफ है यानी कि जो फलन है यानी कि जो फंक्शन है वो डिसकंटिन्यूअस होता है यानी कंटिन्यूअस नहीं होता है। ठीक है, जबकि आपके पास जो फंक्शन है यानी जो फलन है वो निम्न प्रकार से परिभाषित है। जैसे एफ ऑफ एक्स, जैसे आपको दिख रहा है बच्चों यहाँ पे f of x equal to है आपके पास मॉड एक्स अपॉन एक्स, और दूसरा है f of x equal to क्या है जीरो। ये दो वैल्यूज़ है एक फंक्शन की, लेकिन ये तभी है क्योंकि यहाँ पे एक कंडीशन आपको गिवन है। मॉड एक्स अपॉन एक्स तब है बच्चों यदि x does not equal to zero, यानी एक्स जीरो के बराबर नहीं है। या इसका मतलब ये हो सकता है कि एक्स जो है जीरो से तो बड़ा होगा या फिर छोटा होगा, लेकिन एक्यूरेट जीरो नहीं है। ठीक है, f of x equal to zero है, ये तब है बच्चों यदि एक्स बराबर क्या है जीरो है, यानी कि अगर x बराबर जीरो होगा तो एफ ऑफ एक्स क्या देगा आपको जीरो देगा। अब हमने क्या करना बच्चों कि हमने x इक्वल टू हमने चेक करना है x इक्वल टू जीरो पे हम पहले चेक करेंगे कि x इक्वल टू जीरो पर जो एफ एक्स है वो कंटिन्यूस है या नहीं है। ठीक है, तो आपको पता है कि अगर हम किसी बिंदु पर यानी x इक्वल टू जीरो पर अगर मैं चेक करूंगा तो सबसे पहले उसके लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ेगी, एल एच एल की, यानी कि लेफ्ट हैंड लिमिट की। तो लेफ्ट हैंड लिमिट निकालने का तरीका क्या होता है बच्चों, आपको पता है limit x tends to zero, उसके ऊपर हल्का सा माइनस लगा लिया मैंने, x tends to zero minus का साइन लगा लिया, f of x equal to limit x tends to zero minus. अब देखो यहाँ पे कि एफ ऑफ एक्स क्या आएगा, आपने अगर जीरो से हल्का सा छोटा लिया, ठीक है, ये एक्स जो है जीरो से छोटा लिया तो एक्स इक्वल टू जीरो पे तो जीरो है, लेकिन इसका मतलब यही तो होगा एक्स जीरो के बराबर नहीं है। इसका मतलब यहाँ इसमें कौन सी वैल्यू छुपी होगी, तो ये तो भाई बड़ा होगा जीरो से या जीरो से जीरो से छोटा, जीरो के बराबर तो ये नहीं होगा। तो हम क्या लिखेंगे, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या लिख सकते हैं यहाँ से, मॉड एक्स अपॉन एक्स। क्यों इसको क्यों नहीं लिखा मैंने, क्योंकि एक्स बराबर जीरो पर है डायरेक्ट, और हम किस पे निकाल रहे हैं, x equal to x tends to zero से थोड़ा सा छोटा। अब बच्चों इक्वल टू हम लिखेंगे इसे limit x tends to zero. आपको पता है कि मॉड एक्स की कितनी वैल्यू होती है, दो वैल्यूज होती है। जैसे आपको पता है ना यहाँ पे मॉड एक्स को हम कैसे लिख सकते हैं, जब हम लिख सकते हैं इसको एक लिख सकते हैं एक्स, एक लिख सकते हैं माइनस एक्स। ये बच्चों तब होती है, आपको पता होना चाहिए कि यदि यानी इफ एक्स जो है जब जीरो से क्या है बड़ा या जीरो के बराबर होती है तब एक्स आती है, और ये वैल्यू तब होती है बच्चों यदि एक्स जो है जीरो से स्ट्रिक्टली छोटा है, तो तब क्या आती है, माइनस एक्स आती है। तो अब यहाँ पे देखिए मॉड एक्स की वैल्यू क्या आएगी, प्लस आएगी यानी प्लस एक्स आएगी या माइनस एक्स आएगी। तो मैं सोचता हूँ यहाँ पे क्या आएगी आपकी माइनस एक्स आएगी, क्योंकि यहाँ पे हम क्या ले रहे हैं, x tends to zero negative ले रहा हूँ मैं, ठीक है, समझ बात आई। तो क्या ले लूँगा मैं यहाँ पे माइनस एक्स लूँगा, क्यों, क्योंकि एक्स यहाँ पे क्या है जीरो से हल्का सा छोटा जैसे मैं कह रहा हूँ, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका माइनस एक्स अपॉन एक्स, ये कैंसिल आउट होगा बच्चों, तो आपको मिलेगा क्या, माइनस वन मिलेगा। क्लियर है। ऐसी बच्चों मैं आर एच एल निकालूंगा यानी कि राइट हैंड लिमिट निकालूंगा, उसमें क्या करूँगा मैं, limit x tends to zero positive f of x equal to limit x tends to zero positive. अब आपको पता है कि आप हल्का सा जीरो से हल्का सा बढ़ रहे हो ऊपर के लिए, तो यहाँ यहीं पे इसका मतलब यही तो आएगा f of x equal to mod x upon x, क्यों, क्योंकि तो इसको तो ले नहीं सकता मैं, ये तो एक्स इक्वल टू जीरो पे है। क्लियर है। इसका मतलब यही हम क्या लेंगे, इसके लिए f of x equal to यही वाला फलन हम लेंगे। तो यहाँ पे आपने लिखा मॉड एक्स अपॉन एक्स। अब आपको पता है बच्चों कि एक्स की वैल्यू हम जीरो से थोड़ा सा बड़े ले रहे हैं, तो एक्स की वैल्यू अगर मैं जीरो से बड़े ले देखो x is greater than zero, तो तब क्या लिखता हूँ मैं उसे एक्स लिखता हूँ। तो मैं इसका मतलब क्या मॉड एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या होगी, एक्स अपॉन एक्स, ये कैंसिल आउट हो गया तो क्या बचेगा आपका वन बचेगा। क्लियर है यहाँ तक। अब मैं तीसरा निकालूंगा इसमें फंक्शन की वैल्यू यानी फलन का मान जिस बिंदु पे हम निकालें, किस बिंदु पे निकाल रहा हूँ मैं, एक्स इक्वल टू जीरो पे, तो एफ जीरो इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ जीरो अगर रखा तो डायरेक्ट तुम्हें पता है कि एक्स इक्वल टू अगर मैं जीरो रख दूंगा तो आपको f of x equal to क्या मिल जाएगा, डायरेक्ट यहाँ पे जीरो मिल जाएगा। तो आपने देखा बच्चों कि यहाँ पे L H L equal to does not equal to R H L does not equal to function value यानी एफ ऑफ जीरो, ठीक है। क्यों, क्योंकि यहाँ पे एक माइनस वन आया, दूसरा वन आया और तीसरा क्या है जीरो, तीनों ही वैल्यू अलग अलग आई। तो इसका मतलब हम लिख सकते हैं जब तीनों ही वैल्यू अलग अलग आती है बच्चों इस फॉर्मूले में रखने पर, तो हम क्या बोल सकते हैं कि उस बिंदु पर यानी एक्स इक्वल टू जीरो पर एफ सतत नहीं है। ऐसे ही आप इसका जो सेकंड है, क्योंकि इसमें भाई अगर यहाँ पे तो मैंने एक्स इक्वल टू जीरो पर निकाला, आप थोड़ा सा एक्स इक्वल टू सी ले लीजिए, मतलब यहाँ पे एक्स की वैल्यू मैंने थोड़ी सी सी मान रखी है, एक कोई और वैल्यू ले लिया यहाँ पे सी, ठीक है, उसको क्या ले लिया कि अगर सी क्या है जीरो से छोटा है, तो आपको पता है जीरो से छोटा तब ये तो आएगा, तो हम लिखेंगे यहाँ पे limit x tends to c f of x equal to limit x tends to c, और यहाँ पे आपको पता है कि सी मतलब जीरो से बड़ा और जीरो से छोटे में हमेशा हम f of x equal to mod x upon x ही ले रहे हैं, तो आपको पता है यहाँ पे मॉड एक्स अपॉन एक्स, और इसको पता है आपको कि अगर मैं जीरो से सी जगह जीरो से छोटा है तो इसका मतलब इसकी वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव आएगी, जैसे आपने यहाँ पे देखा तो माइनस वन माइनस एक्स आ जाएगा, माइनस एक्स एक्स कटेगा तो क्या बचेगा आपको माइनस वन। तो कुछ ना कुछ वैल्यू आपके पास आई यहाँ पे, तो हम लिख सकते हैं कि ये एक्स, ये जो है बिंदु x equal to c less than zero पर भी क्या है सतत होगा। ऐसी आप तीसरी कंडीशन यहाँ पे बना सकते हैं बच्चों, मैंने लिखी नहीं, आप लिख सकते हैं कि एक्स इक्वल टू सी और जब वो क्या है सी क्या है जीरो से बड़ा है, क्योंकि यहाँ पे छोटा और बड़ा वाला केस दोनों हो सकते हैं, इसलिए एक थर्ड केस भी यहाँ पे बनेगा, तब भी आपका यही आएगा मॉड एक्स अपॉन एक्स, हम लिखेंगे यहाँ पे मॉड एक्स अपॉन एक्स, लेकिन वहाँ पे क्या होगा आपका, क्योंकि सी जीरो से बड़ा है तो यहाँ पे पॉजिटिव क्या आ जाएगा, पॉजिटिव क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे आया था पॉजिटिव एक्स अपॉन एक्स, तो तब इसकी वैल्यू क्या आएगी, वन आ जाएगी यहाँ पे। तो आप तभी देखेंगे आपके पास कुछ ना कुछ वैल्यू आ रही है किसी बिंदु पर, यानी कि सी बिंदु पर, ठीक है, जो जीरो से छोटा या जीरो से बड़ा है। तो होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। जैसे आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है f of x equal to x upon mod x, यदि x जो है छोटा है जीरो से, यानी x लेस देन जीरो, और f of x equal to minus one होगा बच्चों यदि x जो है जीरो से के बराबर या जीरो से बड़ा, यानी x is greater and equal to zero. तो सबसे पहले मेरे पास बनता है बिंदु x इक्वल टू जीरो पर, मैं किस पे चेक करूंगा, x इक्वल टू जीरो पर, क्योंकि यहाँ पे x इक्वल टू जीरो भी है, ठीक है। तो आपको पता है कि लिमिट यानी कि एल एच एल लिखेंगे, लिमिट एक्स टेंड्स, अब जीरो पे कर रहे हैं तो हल्का सा जीरो से हम थोड़ा सा नीचे आएंगे और बाद में आर एच एल में क्या आएंगे, जीरो से थोड़ा सा ऊपर आएंगे, यानी कि हल्का सा जीरो से बड़ी वैल्यू को टेक करेंगे। यहाँ पे हमने जीरो से थोड़ा सा छोटी वैल्यू को ले रखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे limit x tends to zero minus f of x. अब आपको पता है कि जीरो एक्स की वैल्यू मैं जीरो से हल्की सी छोटी ले रहा हूँ, तो हल्की सी छोटी यानी कि जीरो यहाँ, यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, f of x equal to x upon mod x कब है, जब एक्स की वैल्यू क्या है जीरो से छोटी है, इसका मतलब आपका फंक्शन की वैल्यू ये आएगी। तो हमने यहाँ पे लिख दिया एक्स अपॉन मॉड एक्स। अब बच्चों जैसे मैंने अभी प्रीवियस क्वेश्चन में बताया था कि मॉड एक्स की दो वैल्यू होती है, एक पॉजिटिव एक्स होती है, एक नेगेटिव एक्स होती है, क्लियर है। अब पॉजिटिव जैसे मैंने यहाँ पे अभी बताया था आपको कि जो f of x mod x होता है, मॉड एक्स, उसकी दो वैल्यूज होती है, एक एक्स होती है, एक माइनस एक्स होती है। ये तब होती है बच्चों जब एक्स जो है जीरो से बड़ा और होता है या जीरो के बराबर होता है, ये तब होता है जब जीरो से छोटा होता है, क्लियर है। तो यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे मैं x की वैल्यू क्या ले रहा हूँ, जीरो से छोटा, तो जीरो से छोटे में क्या लूँगा मैं, माइनस एक्स। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका x अपॉन मॉड एक्स की वैल्यू माइनस एक्स, एक कैंसिल आउट हो जाएगा एक्स एक्स, तो आपके पास बचेगा माइनस वन। ऐसे आर एच एल में limit x tends to zero positive f of x, limit x tends to zero positive f of x. अब आपको पता है यहाँ पे कि अगर मैं जीरो से बड़ी वैल्यू लेता हूँ, यानी कि जीरो से बड़ी, तो एक्स की वैल्यू जीरो से बड़ी यानी कि एक्स ग्रेटर है जीरो से, तो तब क्या आ जाएगा, डायरेक्ट माइनस वन आ जाएगी। फिर क्या आएगा, f of zero equal to क्या आ जाएगा, माइनस वन, ठीक है। अगर मैं जीरो रख दूँ डायरेक्ट एक्स इक्वल, क्योंकि यहाँ पे इक्वल का साइन भी यहीं पे है, तो एक्स इक्वल टू जीरो पे भी क्या देगा, एफ ऑफ एक्स क्या देगा आपका, माइनस वन देगा। तो आप देखेंगे यहाँ पे minus one minus one minus one, यानी तीनों ही वैल्यू जब L H L equal to R H L equal to function value, यानी कि फंक्शन वैल्यू मतलब फलन का मान किस बिंदु पर, जिस बिंदु पर हम निकाल रहे हैं। अगर इक्वल आ जाते हैं बच्चों तो हम लिखते हैं कि एक्स बराबर जीरो पर फलन क्या होगा, एफ क्या होगा, सतत होगा। ऐसी बच्चों आप इसका सेकंड पार्ट भी कर सकते हैं, यानी कि सेकंड केस बना सकते हैं यहाँ पे कि x इक्वल टू सी और c सपोज छोटा है जीरो से, क्योंकि यहाँ पे अभी केस बनेंगे c छोटा है और c बड़ा है, तो c छोटा है जीरो से तो limit x tends to c आएगा यहाँ पे f of x, limit x tends to c. अब आपको पता है कि छोटा और बड़े में तो क्या बनेगा, छोटे बड़े में कौन से वाले केस बनेंगे, ये तो बनेगा।
ये वाला तो बनेगा। तो अगर छोटा है यहाँ पे सी, यहाँ पे देखो सी जीरो से छोटा है तो यहाँ पे एक्स के बराबर तो है सी, तो सी छोटा है तो हम क्या लेंगे, ये क्या लेंगे एक्स अपॉन मॉड एक्स। और जब छोटा होगा तो क्या आएगा यहाँ पे, ये माइनस एक्स आ जाएगा, ये एक्स एक्स कैंसिल होगा जैसे मैंने अभी किया, यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा। अगर एक बार सी में बड़ा ले लो जीरो से तो वहाँ पे सी बड़ा होने का मतलब होता है डायरेक्ट माइनस वन आना, तो कुछ ना कुछ वैल्यू यहाँ पे आ रही है माइनस वन माइनस वन, तो हम लिखेंगे अतः एफ जो है एक्स बराबर जीरो पर भी सतत होगा। तो होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। F of x equal to आपके पास जो फलन है वो है एक्स प्लस वन, एक है x square plus one. X plus one है तब है बच्चों यदि एक्स जो है एक के बराबर या एक से बड़ा, और एक्स स्क्वायर प्लस वन तब है जब जो है क्या है एक्स जो है एक से छोटा है, यानी एक्स लेस देन वन। तो आपको पता है ये गिवन फलन है। सबसे पहले मैं किस पे निकालूंगा, एक्स इक्वल टू वन पे। देखो एक्स इक्वल टू है ना, आप इक्वल का साइन लगा रखा उसने, तो एक्स इक्वल टू वन पे। वन पे मतलब होता है कि आप इस बिंदु पे निकाल रहे हैं तो इसकी एल एच एल और आर एच एल हम निकालेंगे, ठीक है। तो एल एच एल क्या हो जाएगा आपका, यानी लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होगी, limit x tends to one minus f of x equal to limit x tends to one minus. अब आप एक से हल्का सा छोटा गए, ठीक है, एक से छोटा, तो एक से छोटा में दिया आएगा क्योंकि x is less than one, तो आपके पास फलन क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन आएगा। समझ में बात आई। इस बार मैं क्या ले रहा हूँ, एक्स जो है छोटा वन नेगेटिव क्या दिखा रहा है आपको कि एक्स की वैल्यू क्या है एक से छोटी है, तो एक से छोटी में तो एफ ऑफ एक्स क्या आएगा, यानी एफ एक्स क्या आएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन। यहाँ पे लिमिट एच, आप इसको डायरेक्ट भी वैल्यू रख सकते थे तभी वही आंसर आएगा, और चाहे आप इसको limit h tends to zero कर लेंगे। एच टेंड्स टू जीरो का मतलब होता है कि यहाँ पे जहाँ पे एक्स है बच्चों वहाँ पे क्या रख देंगे आप, जिस पॉइंट पे निकाल रहे हैं, किस पॉइंट पे निकाल रहे हैं वन पे, तो वन में से एच को घटा देते हैं। जैसे मैंने बहुत बार बोला आपको प्रीवियस क्वेश्चनों में भी, वन माइनस एच का होल स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक्स स्क्वायर था तो इसके मतलब वन माइनस एच का होल स्क्वायर आएगा अब प्लस वन। इसको ए माइनस बी का आइडेंटिटी से हम खोल देंगे तो ये क्या होगा, a square plus b square minus two a b, यानी टू एच आ जाएगा प्लस वन। अब एच की जगह में जीरो पुट कर लीजिए तो वन प्लस वन यहाँ पे तो जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, वन प्लस वन क्या बचेगा बच्चों, टू आपका बच जाएगा। आर एच एल देखिए आप, आर एच एल में लिखेंगे हम limit x tends to one positive f of x equal to limit x tends to one positive. अब एक से हमने हल्का सा बढ़ा लिया तो एक एक्स की वैल्यू अगर मैं एक से बढ़ा लूँगा तो क्या आएगा आपके पास फलन एक्स प्लस वन आ जाएगा। और फिर इसको लिखूंगा मैं limit h tends to zero x की जगह में वन प्लस एच, वन मतलब जिस बिंदु पे निकाल रहे हैं वन प्लस क्यों किया क्योंकि वन पॉजिटिव ले रहे हैं हम, यहाँ पे नेगेटिव, नेगेटिव क्या था क्योंकि हम वन नेगेटिव ले रहे थे, तो यहाँ पे आएगा आपका one plus h plus one. H की जगह में आप जीरो रख लीजिए तो यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस वन क्या आ जाएगा आपका टू। और एफ वन डायरेक्ट उस फलन पे चेक करिए, एफ वन यानी कि अगर मैं एक पे चेक करूँगा एक्स इक्वल टू वन पे तो वन प्लस वन क्या आ जाएगा आपका टू। तो आपने देखा कि हर वैल्यू यहाँ पे L H L equal to R H L equal to फलन का मान क्या है आपका बराबर आया। तो यानी कि हम लिख सकते हैं इसको कि एक्स बराबर वन पर क्या है ये फलन सतत है। दूसरा पॉइंट लिख सकते हैं बच्चों इसमें कि एक्स इक्वल टू सी, अगर सी हमने जो है छोटा लिया, क्योंकि मैं सी पे इसलिए कर रहा हूँ मैं कि हम एक्स की जगह में एक पॉइंट ले रहे हैं, वैसे तो ये क्वेश्चन हो चुका है लेकिन यहाँ पे लेस का साइन है अभी, लेस का और ग्रेटर का साइन है, तो इसलिए हम यहाँ पे सी लेके करते हैं इसको, ठीक है। तो limit x tends to c f of x, c क्या एक पॉइंट है जो लगभग एक्स के इक्विवेलेंट है।
ठीक है, f of x equal to limit x tends to c. अब आपको पता है कि अगर सी जो है एक से छोटा है तो कौन सा आता है, सी अगर एक से छोटा है तो कौन सा आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन आएगा, क्योंकि छोटे वाला केस के लिए, ठीक है। तो यानी एक्स स्क्वायर प्लस एक्स की जगह में सी रख लीजिए तो सी स्क्वायर प्लस वन, यानी कुछ ना कुछ इसने रियल वैल्यू आपको दी, तो ये हो जाएगा आपका एफ सी। ऐसे आपका सी अगर एक से बड़ा है, ठीक है, तो यानी कि आपका क्या आएगा, एक्स प्लस वन आएगा, और एक्स प्लस वन का मतलब होता है सी प्लस वन, क्योंकि एक्स की जगह में आप क्या रखेंगे, सी रख देंगे ना यहाँ पे, तो सी प्लस वन यानी कि ये हो जाएगा आपका एफ सी, यानी कि क्या होगा एफ सी। तो हम लिखेंगे अतः कुछ ना कुछ वैल्यू उसने दी आपको सी प्लस वन, यहाँ पे सी स्क्वायर प्लस वन, तो हम लिखेंगे एफ सतत होगा एक्स इक्वल टू वन पर। वैसे तो आपने यहीं पे चेक कर लिया था वो, लेकिन ये दो केस हमने और बनाए, तो होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। Thank you, thank you so much.